नमस्कार, आज हम बात करेंगे paintings के बारे में। paintings क्या है? painting प्रतीकों की भाषा है। आदिकाल में मनुष्य को जब भाषा नहीं आती थी तो वो इन प्रतीकों, इन सिंबल्स के द्वारा अपनी बात समझाता था। तो जब आप किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में, दिशा में कोई painting लगाते हैं तो आप उस स्पेस को बता देते हैं कि मुझे इस दिशा से ये चाहिए। आपका sub-conscious माइंड, आपके अंतर्मन को भी आप बता देते हैं कि मुझे इस दिशा से ये चाहिए। तो वो स्पेस, वो जगह, वो दिशा और आपका अंतर्मन दोनों मिलके वो चीज़ को एग्जीक्यूट करने में लग जाते हैं। तो हमें घर में कोई भी नकारात्मक paintings नहीं लगानी चाहिए, रोते हुए चेहरे या लड़ाई झगड़े की paintings नहीं लगानी चाहिए। हमें हंसते हुए चेहरे, हैप्पीनेस की paintings घर में लगानी चाहिए। आज हम बात करेंगे सात ऐसी paintings की जो घरों में आपको अक्सर दिखाई दे जाती हैं। बुद्धा जी की painting आपको अक्सर घरों में मिलती है। बुद्धा जी की meditation करती हुई painting. बुद्धा जी कौन थे? बुद्धा जी एक स्पिरिचुअल गुरु थे, एक इंसाइट गिवर थे, एक टीचर थे। बुद्धा जी की painting आप नॉर्थ ईस्ट में लगा सकते हैं क्योंकि वो शांति को दर्शाते हैं, meditation को दर्शाते हैं। दूसरी उनकी जो painting है, जो पोज है उनका, वो reclining pose की painting बहुत फेमस है। वो painting हमें घर में नहीं लगानी चाहिए क्योंकि जब बुद्धा जी ये संसार छोड़ के जा रहे थे तो वो निर्वाणा reclining pose में आए थे, तो हमें ऐसी वाली painting घर में नहीं लगानी चाहिए। दूसरी मोस्ट कॉमन जो painting आपको घरों में दिखाई देती है वो भगवान श्री Krishna की है। भगवान श्री Krishna की painting अगर आप लगाना चाहते हैं तो आप उसको नॉर्थ ईस्ट में लगा सकते हैं। नॉर्थ ईस्ट में लगी हुई भगवान Krishna की painting, आप अगर जीवन में किसी भी कर्म क्षेत्र में खड़े हैं और आपको समझ नहीं आ रहा आपको क्या करना है, आपको वहाँ जीत कैसे पानी है, तो नॉर्थ ईस्ट में Krishna की painting आपकी जीत सुनिश्चित करती है। कैसे? जितनी भी आपकी डिस्ट्रैक्शन होती हैं उनको दूर हटाकर आपका फोकस एक जगह पे ले आती हैं। अगर आप भगवान श्री Krishna की painting Balram जी के साथ लगाना चाहते हैं तो आप उसको ईस्ट दिशा में लगा सकते हैं। भगवान श्री Krishna और Balram की ईस्ट में लगी हुई painting आपको बल, सहयोग व सोशल कनेक्टिविटी देती है। तीसरी, अगर आप painting भगवान श्री Krishna की Yashoda Maa जिसमें माखन मथ रही हैं और भगवान श्री Krishna माखन खा रहे हैं, ऐसी painting लगाना चाहते हैं तो आप उसको ईस्ट साउथ ईस्ट में लगा सकते हैं। भगवान श्री Krishna की उपदेश देते हुए, Gita ज्ञान देते हुए कि अगर आप painting लगाना चाहते हैं तो आप वेस्ट साउथ वेस्ट या फिर आप उसको वेस्ट में लगा सकते हैं। राधा माँ के साथ अगर आप श्री Krishna की painting लगाना चाहते हैं तो ईस्ट नॉर्थ ईस्ट में लगा सकते हैं।
तीसरी मोस्ट कॉमन painting जो आपको घरों में दिखाई देती है वो कपल्स की painting होती है। कपल्स क्या दर्शाते हैं? रिलेशनशिप। कपल्स के बीच में, उस घर में रहने वाले कपल्स के बीच के रिलेशनशिप को दिखाते हैं। तो उसको आप कहाँ लगा सकते हैं? आप उसको ईस्ट नॉर्थ ईस्ट, ईस्ट में, एसएससी में, साउथ साउथ ईस्ट में या फिर वेस्ट में भी लगा सकते हैं, नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट में भी लगा सकते हैं। चौथी जो आपको painting, फोर्थ painting जो आपको कॉमनली घरों में दिखती है वो है ग्रीन सीन की, ग्रीनरी की। ग्रीनरी क्या दिखाती है? ग्रोथ को दिखाती है। पौधे बढ़ते हैं, ग्रीनरी बढ़ रही है तो वो ग्रोथ को दिखाते हैं। तो ऐसी ग्रोथ की painting आप कहाँ लगा सकते हैं? नॉर्थ में, जो कि आपके लिए अवसर बढ़ाती है। और कौन सी painting है जो आपको अक्सर घरों में दिखाई देती है? वो है भगवान गणेशा की। भगवान गणेशा जो बुद्धि, धन के देवता माने जाते हैं, ज्ञान के देवता माने जाते हैं, तो आप उनको नॉर्थ में धन की प्राप्ति के लिए और वेस्ट साउथ वेस्ट में ज्ञान की प्राप्ति के लिए। और जब आपको लगे कि किसी व्यक्ति की सोच बहुत सीमित हो गई है, उसको विस्तार करने की ज़रूरत है, उसको बढ़ाने की ज़रूरत है, तो आप गणेश जी को नॉर्थ ईस्ट में लगाकर भी उसकी सोच का दायरा बढ़ा सकते हैं। और एक आपको बहुत कॉमन जो घरों में painting दिखाई देती है वो वाइट Running Horses के दिखाई देती है। वाइट Running Horses क्या दिखाते हैं? एक तो स्पीड और एक बेस्ट क्वालिटी। तो अगर आपको किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट से जल्दी या बैंक से जल्दी सपोर्ट चाहिए लोन के लिए, तो आप क्या कर सकते हैं, नॉर्थ वेस्ट में वो painting लगाकर आप उससे फ़ायदा ले सकते हैं। नमस्कार।
हर घर होगा MahaVastu.